हेलो दोस्तों, आज मैं आपको एक बहुत ही मोटिवेशनल स्टोरी सुनाने जा रहा हूं ताकि आपका motivation काफी ऊंचा हो जाए। तो सुनिए, एक व्यक्ति था, उसके पास एक गधा हुआ करता था। वो जो गधा था वो काफी मेहनती था। वो दिन रात अपने मालिक की, उस व्यक्ति की जो है सेवा किया करता था और व्यक्ति उससे खुश रहता था। एक दिन वो गधा जो है एक गड्ढे में गिर गया। उस गधे ने बहुत कोशिश की कि वो उस गड्ढे से बाहर आ जाए, लेकिन वो निकल नहीं पाया। उसके मालिक ने, उस व्यक्ति ने भी बहुत ज़्यादा प्रयास किया कि उसका गधा जो है उस गड्ढे से बाहर निकल आए, लेकिन वो भी असफल हो गया। तो अंत में उस व्यक्ति ने जो है ये निर्णय लिया कि उस गधे को वो वहीं पे उस गड्ढे में दफना देगा। और वो व्यक्ति यह सोच के उस गधे के ऊपर जो है, जो गधा उस गड्ढे में बैठा हुआ था हार मान के, उसमें मिट्टी डालने लगा। जब मिट्टी डालते डालते कुछ देर हो गया, तो जब गधे के ऊपर, उस गधे के ऊपर मिट्टी का भार पड़ा तो वो गधा अचानक गड्ढे में खड़ा हो गया और उसने मिट्टी को जो है अपना जो है झाड़ के शरीर से गिरा दिया। तो जैसे ही मिट्टी नीचे गिरी, गधा जो है उस मिट्टी के ऊपर खड़ा हो गया। तो उसका मालिक उसके ऊपर ऊपर से मिट्टी डालता रहा और गधा उस मिट्टी को बार बार झाड़ के ऊपर उसके ऊपर खड़े हो जाता था। तो ऐसे करते करते एक समय ऐसा आया कि वो गधा जो है उस गड्ढे से बाहर निकल आया। तो दोस्तों, इस गधे के जैसे ही हम सभी के जीवन में दो कंडीशंस होते हैं, दो सिचुएशंस होते हैं। एक, जब समस्याएं आए तो हम उस समस्या रूपी मिट्टी में दबते चले जाएं और बार-बार उस समस्या को सोचकर हम और ज्यादा परेशान हो जाएं। या दूसरा, जब जब समस्या रूपी मिट्टी आए तो उस मिट्टी को हम अपने ऊपर से झाड़ के और फिर से उठ खड़े हों एक समाधान को लेके। तो दोस्तों ध्यान रखिए, समस्याएं जो होती है ना, ये हर किसी के जीवन में आती है। ऐसा कोई भी नहीं है कि जिसके जीवन में समस्याएं ना आई हो, चाहे वो भगवान राम हो, नेहरू जी हो, सुभाष चंद्र बोस हो, महात्मा गांधी हो, अब्दुल कलाम आजाद जी हो, जो भी है, इन सबों के जीवन में भी बड़ी-बड़ी समस्याएं हैं। लेकिन इन लोगों ने उन समस्याओं का सामना इतने ब्यूटीफुली, इतने अच्छे तरीके से, सुंदरता से उनको डील किया है उन समस्याओं का, कि वो अपने आप का नाम इतिहास के पन्नों में अमर कर गए। तो दोस्तों ध्यान रखिए, अगर आपके पास समस्या आ रही है तो वही गोल्डन चांस है, वही सुनहरा मौका आपके पास कि आप उससे उस समय आप अपने छुपी हुई प्रतिभा को सामने लाएंगे और उस समस्या का समाधान करके पूरे दुनिया में यह घोषणा कर देंगे कि this is I, यह रहा मैं और यह रहा मेरा टैलेंट। तो dear students, dear friends, dear countryman, अगर समस्याएं आ रहे हैं तो भगवान से शुक्रिया कहिए कि शुक्रिया भगवान, आपने मुझे इस समस्या के लायक समझा, मैं इस समस्या का समाधान करके अपने आप के लिए, खुद के लिए, अपने परिवार के लिए, अपने समाज के लिए एक इंस्पिरेशन का स्रोत बनूंगा, एक लोगों को एक अच्छी शिक्षा दे जाऊंगा। तो इसलिए dear students, problems are the golden opportunity to show your hidden talent. Thank you very much.